How to change YouTube channel name in 2021 and in future as well. तो यहाँ पर अपने YouTube चैनल का नेम आपको किस तरीके से चेंज करना। अगर आप एक कम्प्लीटली न्यू यूट्यूबर है और आप अपने YouTube चैनल का नेम चेंज करना चाहते हैं, यानी कि जो यहाँ पर नाम है ये वाला नाम, इसे आप चेंज करके कोई दूसरा नाम यहाँ पर अपडेट करना चाहते हैं, रखना चाहते हैं, so let me show the process on it. फिलहाल ये मेरा कोई YouTube चैनल नहीं है, ये मेरे बिगेस्ट हीरो का है जो Sahil Khan. Obviously guys you guys are already know about him, so मैं इनका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। तो फिलहाल अगर आप जैसे इनका YouTube चैनल का जो नेम है साहिल खान, वैसे अगर आपका भी कोई YouTube चैनल है और उसका नाम आप अगर चेंज करना चाहते हैं, कुछ दूसरा नाम यहाँ पे सेट करना चाहते हैं, so let me show the process on it. लेकिन यहाँ पर स्टेप बताने से पहले मैं एक बात आपको यहाँ पे क्लियर करना चाहता हूँ। जो YouTube की पॉलिसी है कि आप अपने YouTube चैनल का जो नेम है वो आप 90 डेज़ में सिर्फ तीन बार ही चेंज कर सकते हैं। तो ये बात का आपको ध्यान रखना है। उसके बाद ही आपको अपना YouTube चैनल का जो नेम है वो चेंज के लिए अप्लाई करना है। और दूसरी बात, यहाँ पर अगर आप अपना YouTube चैनल का जो नेम है अगर आप चेंज के लिए अप्लाई करते हैं तो जो आपका YouTube चैनल है उसका जो नाम है वो आपको सर्च लिस्ट में तुरंत नहीं दिखेगा, इवन कुछ दिन के बाद दिखेगा। तो अगर आपका YouTube चैनल नया है, मीन्स अगर एग्जांपल कहूँ एक महीना एक महीना एक महीने का YouTube चैनल है या दो महीना पहले क्रिएट किया YouTube चैनल है, तो ऐसे में आपको पेशेंस रखना होगा। ऑलमोस्ट यहाँ पे दो वीक का भी टाइम लग सकता है आपके YouTube चैनल को सर्च में आने के लिए। लेकिन अगर आपका YouTube चैनल क्रिएट करके एक साल हो गया है और ऐसे में आप अपने YouTube चैनल के नेम को चेंज करना चाहते हैं तो ऐसे में फिर आपको सिर्फ एक वन वीक तक का वेट करना होगा। विद इन वन वीक आपका जो नाम है वो सर्च में आना स्टार्ट हो जाएगा। तो फिलहाल अभी यहाँ पर अपने YouTube चैनल के नेम को चेंज का अपना प्रोसेस अप्लाई किस तरीके से करना है, तो इसके लिए आपको डायरेक्टली जाना है अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र में। मेक श्योर कि अगर आप एक यूट्यूबर है और YouTube की जर्नी स्टार्ट कर रहे हैं एज अ बिगिनर, मैं यही कहना चाहूँगा कि आप अपने YouTube चैनल को एक्सेस करने के लिए सिर्फ और सिर्फ गूगल क्रोम ब्राउज़र का यूज़ करें, because एकदम ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म है, गूगल का प्रोडक्ट है और YouTube भी गूगल का प्रोडक्ट है, सो इट्स वेरी यूजफुल. तो आप सिर्फ गूगल क्रोम ब्राउज़र का यूज़ करें अपने YouTube चैनल के नेम को चेंज करने के लिए, because it's completely safe. तो डायरेक्टली आपको अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र में जाना है, देन उसके बाद आपको यहाँ पर विजिट करना है YouTube डॉट कॉम पर और मेक श्योर कि आप अपने इस क्रोम ब्राउज़र को आप यहाँ पर डेस्कटॉप साइड में ओपन करो ताकि ज़्यादा बेटर होगा एक्सेस करने के लिए। अब उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा जूम करना है। जूम करने के बाद यहाँ पर आपको जो प्रोफाइल आइकन है, सबसे पहले आपको उस गूगल अकाउंट से लॉगिन हो जाना है जिस गूगल अकाउंट पे आपने YouTube चैनल क्रिएट किया है। उसके बाद आपको यहाँ पे प्रोफाइल आइकन पे टैप करना है। देन इसके बाद यहाँ पर आपको योर चैनल का ऑप्शन मिल जाएगा। As you can see directly आपको योर चैनल पे टैप करना है। ना उसके बाद योर चैनल पे टैप करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन आएगा कस्टमाइज चैनल का, जस्ट आपको इस पर टैप करना है और आप डायरेक्टली उस YouTube के इंटर सेटिंग्स में विजिट कर पाएंगे। तो यहाँ पर जस्ट आपको वेट करना है, लोडिंग का टाइम देता है, डिपेंड अपॉन योर इंटरनेट।
And now as you can see, फिर उसके बाद यहाँ पर आपको इसे जूम करना है। तो यहाँ पर आपको लेआउट का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ पे अपने YouTube चैनल के लिए कुछ लेआउट आप क्रिएट कर सकते हैं, कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ब्रांडिंग का आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है। आप चाहो तो अपने YouTube चैनल का लोगो, प्रोफाइल पिक्चर, कुछ में अगर आपको प्रोफाइल सेक्शन के रिलेटेड कुछ भी कस्टमाइजेशन करना है तो आप ब्रांडिंग ऑप्शन में आके यहाँ पर आप उसे अपडेट कर सकते हैं। अपने प्रोफाइल जो आपका वीडियो है उसकी इधर आप एक प्रोफाइल फ़ोटो आप सेट कर सकते हैं। You guys already know कि जब भी वीडियो प्ले होता है तो नीचे के साइड में आप उस जो भी यूट्यूबर है उसका प्रोफाइल सेक्शन शो करता है, तो आप यहाँ से आप उसे अपलोड कर सकते हैं। I mean एक कहो तो वाटर मार्क जिसको कहते हैं। इसके अलावा आप कुछ बैनर इमेज सेट करना चाहते हैं अपने YouTube चैनल पे तो आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। बैनर इमेज पे टैप करके फ़ोटो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अब उसके अलावा अगर आपको अपना YouTube चैनल का नेम चेंज करना है तो इसके लिए आपको बेसिक इन्फो में आना होगा यहाँ पर। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा चैनल नेम एंड डिस्क्रिप्शन। तो आपको यहाँ पे पेंसिल आइकन पे टैप करना है लाइक this. And उसके बाद यहाँ पर आपको अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम इंटर कर देना है यहाँ पर। लेकिन एक बात का आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर आपको दोनों नेम, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दोनों यहाँ पर रिक्वायर्ड है। एज you can see यहाँ पर YouTube ने क्लियरली मेंशन किया रिक्वायर्ड है, तो यहाँ पर ये रिक्वायर्ड है। तो जो भी नाम आप सेट करो मेक श्योर कि आप अपना नाम या तो अपना सरनेम यहाँ पे इंटर कर सकते हैं, या तो ऐसा कोई आप नाम यहाँ पे सेट कर सकते हैं जो आपको YouTube चैनल को जज कर सके। तो अगर आपका टेक है तो टेक के रिलेटेड कुछ नाम आप सेट कर सकते हो। तो जैसे कि यहाँ पर एक टेक का रिलेटेड है तो मैं डायरेक्टली यहाँ पे टेक सेट करूँगा। एंड then उसके बाद यहाँ पर मैं then उसके बाद यहाँ पर मैं सेट कर लेता हूँ that's it, tech J, tech and J, that's it. उसके अलावा तो यहाँ पर आपका YouTube चैनल का नेम चेंज हो जाएगा। और उसके अलावा अगर आप यहाँ पर अपने YouTube चैनल का कुछ भी डिस्क्रिप्शन अगर आप सेट करना चाहते हैं, कुछ भी आप वीडियो में जो आपका चैनल के रिलेटेड आप कुछ बताना चाहते हैं कि आप इस चैनल में क्या बताने वाले हैं, क्या आप बताएंगे, किस टाइप का कंटेंट आप यहाँ पर अपलोड करेंगे, वो आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन ऐड कर सकते हैं जो आपका परमानेंट रहेगा। तो यहाँ पर आप बेसिक इन्फो में आके अपना YouTube चैनल का नेम चेंज कर सकते हैं। एंड then जो भी आप चेंजेस करेंगे मेक श्योर कि यहाँ पर आपको पब्लिश ऑप्शन पे ज़रूर सेट करना। अगर आप पब्लिश ऑप्शन पे सेट नहीं करेंगे तो जो भी आपका नाम आपने चेंज किया YouTube चैनल का वो यहाँ पर अपडेट नहीं होगा। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो finally as you can see यहाँ पर नेम YouTube चैनल का चेंज हो गया है, as you can see that. बस तो फाइनली यहाँ पर आपका YouTube चैनल का नेम चेंज हो गया है। लेकिन अभी एक और बात मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ, ये जो नाम आपने चेंज किया है तो वो आपका तुरंत सर्च में वो नाम आएगा नहीं। लेकिन हाँ, YouTube के एप्लीकेशन में, YouTube के अकाउंट में वो आपका नाम चेंज होकर अपडेट हो गया है। लेकिन YouTube के एप्लीकेशन में अगर आप अपने चैनल का नाम सर्च करेंगे तो वहाँ पर आपको तुरंत ही सर्च में आपका नाम दिखेगा नहीं। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। अगर आपका YouTube चैनल, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया, अगर आपका जस्ट अभी एक दो महीने पहले आपने YouTube चैनल क्रिएट किया, उसके बाद आपने अपना नाम आज चेंज किया है, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर आपको पेशेंस रखना होगा। तुरंत आपका चैनल का नाम पहली बात तो यहाँ पर शो ही नहीं करेगा। लेकिन अगर आपका एक डेढ़ साल एक डेढ़ साल वाला पुराना चैनल है तो ऐसे में तो ऑब्वियस सी बात है आपके उस YouTube चैनल का इंगेजमेंट होगा, YouTube पर अच्छे चैनल वॉच टाइम होगा, तो ऐसे में तो आपका जो नाम है वो तुरंत ही I mean एक तरह तो वन वीक के आसपास ही तुरंत सर्च बार में आना स्टार्ट हो जाएगा। उसके अलावा यहाँ पर अब मैं एक और बात यहाँ पर ऐड करना चाहता हूँ जो शायद आप लोगों के लिए यूज़फुल हो सकता है। अगर आप एक कम्प्लीटली न्यू यूट्यूबर हैं और आपने जस्ट YouTube की जर्नी स्टार्ट की है तो मैं एक और बात आपको बताना चाहता हूँ। अगर आप अगर आप YouTube पे अपना, अगर आपको नहीं पता कि YouTube स्टूडियो में अपना जो वीडियो है वो आपको किस तरीके से डिलीट करना है, तो वो भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, जिससे कि आपको वीडियो डिलीट करने के टाइम पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन एक और बात मैं यहाँ पर ऐड करना चाहता हूँ, YouTube पर अपनी वीडियो को डिलीट करना it's not completely the YouTube के पॉलिसी के अगेंस्ट है, तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना। लेकिन इससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि जो आपने YouTube चैनल का नेम चेंज किया है वो आपको YouTube के एप्लीकेशन में शो करेगा। तो यहाँ पे मैं आपको पहले दिखा देता हूँ, जस्ट यहाँ पे मैं अपने टैप करता हूँ and now as you can see, जैसे मैंने यहाँ पे सर्च किया जो नाम, वो उसके बाद यहाँ पर नाम शो कर दिया। उसके बाद अगर आप चाहो तो अगर आपको फिर भी अपना YouTube चैनल का जो नेम है वो अगर आपको फिर भी अगर चेंज करने की ज़रूरत पड़ी और आप अपने YouTube चैनल के नेम को फिर से चेंज करना चाहते हैं सेकेंड टाइम, लेकिन अभी आप YouTube के वेबसाइट में नहीं जाना चाहते हैं, आप YouTube के एप्लीकेशन में अपने चैनल के नेम को चेंज करना चाहते हैं, तो वो भी आप यहाँ से भी कर सकते हैं, एकदम सिंपल है। तो उसके लिए आपको यहाँ पर आना है अपने YouTube चैनल के इस सेक्शन में, अपने YouTube चैनल के, और उसके बाद यहाँ पर आपको इस एडिट चैनल के ऑप्शन पे टैप करना है। और जैसे आप टैप करेंगे then उसके बाद यहाँ पर आपके YouTube चैनल का नेम शो कर जाएगा, एज you can see. तो आप यहाँ पर अगर आप फिर से आपको चेंज करना है तो आपको डायरेक्टली इस पेंसिल आइकन वाले ऑप्शन पे टैप करना है एंड उसके बाद यहाँ पर आपको अपना नाम जो भी आप सेट करना चाहते हैं, first name and last name, वो आपको यहाँ पर इंटर कर देना। लेकिन फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दोनों यहाँ पर रिक्वायर्ड है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, because इसके बिना आपका नाम यहाँ पर अपडेट ही नहीं होगा। तो जो भी आपको नाम यहाँ पे सेट करना है वो आपको यहाँ पे सेट कर देना है। फिलहाल मेरे केसेस में मैं अभी यहाँ पर अपना नाम चेंज नहीं करना चाहता because अभी मैंने जस्ट रिसेंटली इसे चेंज किया है और शायद ये मेरा लास्ट टाइम है, तो इसके बारे में शायद मैं इसे चेंज नहीं कर पाऊँगा। तो उसके बाद आपको यहाँ पर ओके ऑप्शन पे टैप करना है। उसके अलावा अगर आप अपने YouTube चैनल के प्रोफाइल फ़ोटो को भी अगर आप चेंज करना चाहते हो तो आप यहाँ पे टैप करके फ़ोटो सेट कर सकते हैं। आप चाहते हो कैमरा से कोई फ़ोटो को यहाँ पर आप कैप्चर कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप अपने गैलरी में से कोई भी फ़ोटो को आप चूज़ कर सकते हैं। लेकिन जो भी फ़ोटो आप चूज़ करें, मेक श्योर कि जो फ़ोटो है वो एकदम क्लियर होना चाहिए, एकदम क्रिस्टल होना चाहिए और कोई भी ब्लर जैसा नहीं होना चाहिए। अगर आप अपनी ही कोई फ़ोटो को अपलोड करना चाहते हैं जिससे जो व्यूअर है, जो आपके ऑडियंस है, उन्हें आपको जानने में, आपके फ़ोटो को देखने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, वो आपको एकदम जेन्युइन समझेंगे। तो मेक श्योर कि अगर आप आ, अगर आप YouTube चैनल के लिए एकदम सीरियस हैं तो आपको अपना ही फ़ोटो वहाँ पर अपलोड करना चाहिए। किसी आ, एनिमेशन या कोई भी अपना अब नॉर्मल फोटो अपलोड, लेकिन आपका जो जेन्युइन फोटो है वही आपको यहाँ पर अपलोड करना चाहिए। उसके बाद यहाँ से भी आप डिस्क्रिप्शन सेट कर सकते हैं। That's is all about. तो ओवरऑल ये था एक सिंपल सा स्टेप एंड प्रोसेस जिसकी हेल्प से आप इजीली अपने YouTube चैनल का जो नेम है वो चेंज कर सकते हैं। So this will help you in 2021 and in future as well. Thank you.